Students, question number six is if z equals to z की वैल्यू है two plus three iota and w की वैल्यू है five minus four iota. So students, इस क्वेश्चन में हमने शो that करना है, मीन्स कि हमने लेफ़्ट हैंड साइड को इक्वल लाना है राइट हैंड साइड के। लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड जो है वो प्रूफ करनी है, जिसका आंसर जो है वो इक्वल आना चाहिए। तो इसके लिए हमारे पास लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड जो है वो गिवन होंगी। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है z प्लस डब्ल्यू होल इसका जो है कंजुगेट है and again equals to right hand side है z conjugate plus W conjugate. तो स्टूडेंट्स इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम जो है वो लेफ्ट हैंड साइड को जो है प्रूव करेंगे और लेफ्ट हैंड साइड है z plus W. So left hand side देखिए टू प्लस थ्री आयोटा, ये z की वैल्यू है, plus W five minus four iota है और इसको सिंपल मैं ऐड कर लूँगी जैसे प्रीवियस क्वेश्चंस में हम लोग करते आए हैं। So two plus three iota plus five minus four iota हो जाएगा, जिसका आंसर आएगा आप रियल पार्ट को रियल पार्ट में प्लस माइनस करना है और इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट में प्लस माइनस करना है। So five plus two is seven, ठीक है, और माइनस प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, फोर के साथ माइनस है और फोर में से थ्री को माइनस कीजिए तो सिंपल वन आता है, तो वन आयोटा आप जिस लिख लीजिए, वन आयोटा आ रहा था तो आपने सिंपल आयोटा ही लिखना है। सो, अब आपने क्या करना है, ये कंजुगेट को सॉल्व करना है। कंजुगेट जब आप इसका ले लोगे तो आपके पास आ जाएगा seven plus iota. Okay, so this is left hand side, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड का आंसर है सेवन प्लस आयोटा। अब हम राइट हैंड साइड प्रूव करने जा रहे हैं। राइट हैंड साइड है हमारे पास z conjugate plus W conjugate, ठीक है। सो सबसे पहले हम इंडिविजुअली जो है कंजुगेट ले लेंगे। Z की वैल्यू है मेरे पास टू प्लस थ्री आयोटा और इसका अगर कंजुगेट ले लेंगे तो मेरे पास टू माइनस थ्री आयोटा आ जाएगा। अगेन W की वैल्यू जो मेरे पास है फाइव माइनस फोर आयोटा और इसका कंजुगेट ले लेंगे और कंजुगेट मेरे पास आ जाएगा। कंजुगेट में हम मिडिल टर्म की जो वैल्यूज़ होती हैं मिड में वो उसको चेंज कर रहे होते हैं, साइन चेंज हो जाता है, तो ये मेरे पास जेड डब्ल्यू कंजुगेट आ गया। अब मैंने क्या करना है, दोनों को ऐड अप कर लेना है। सो, जब मैं ऐड अप कर लूँगी two minus three iota plus five plus four iota, so the result is two minus three iota plus five plus four iota हो जाएगा। So five plus two is seven और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, फोर बड़ा है इस वजह से यहाँ पे प्लस जो है वो प्लस जो है वो फोर के साथ जो क्योंकि फोर बड़ा है इस कंपेयर टू थ्री, तो जो साइन बड़ी वैल्यू के साथ होगा वही हम लिखेंगे और प्लस माइनस माइनस फोर में से थ्री, फोर आयोटा में से थ्री आयोटा को जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो मेरे पास वन आयोटा आ जाएगा, ठीक है। सो वन आयोटा को ऐसे लिखने की ज़रूरत तो नहीं है। सो आप यहाँ पे देखिए ये आपके पास है राइट हैंड साइड।
लेफ़्ट हैंड साइड आपके पास क्या आई थी? सेवन प्लस आयोटा और राइट हैंड साइड देखिए सेवन प्लस आयोटा। इसका मतलब है कि लेफ़्ट हैंड साइड जो है वो राइट हैंड साइड के इक्वल आ गई और ये चीज़ प्रूव्ड हो गई है। Second part of question number six is z minus w whole conjugate equals to z conjugate minus w conjugate. अब यहाँ पे सब्ट्रैक्शन को इन्वॉल्व किया गया है। सो, इसके लिए z की वैल्यू आपके पास गिवन है that is two plus three iota और जो w की वैल्यू है वो है five minus four iota. So left hand side को सबसे पहले हम प्रूव करेंगे। लेफ़्ट हैंड साइड में है z minus w whole conjugate. सबसे पहले हम z माइनस डब्ल्यू करेंगे। सो z की वैल्यू यहाँ पे लिखिएगा टू प्लस थ्री आयोटा हो जाएगा और माइनस कर देना है हमने फाइव माइनस फोर आयोटा को। बाहर ब्रैकेट के माइनस है, इस वजह से जो अंदर वैल्यूज़ होंगी उनके जो है वो साइंस सबके सब चेंज हो जाएंगे। सो यहाँ पे आप सिंप्लीफाई कीजिएगा। अब आपने करना क्या है कि माइनस फाइव में से टू को सब्ट्रैक्ट कर देना है तो फाइव बढ़ा है लिहाजा माइनस यहाँ लगेगा और फाइव में से थ्री माइनस हो जाएंगे। फाइव में से जब टू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो मेरे पास माइनस थ्री रिजल्ट आएगा। प्लस थ्री आयोटा और फोर आयोटा को माइनस माइनस प्लस करना है तो फोर बढ़ा है इस वजह से प्लस साइन यहाँ पे फोर लगेगा, फोर के साथ जो प्लस है वो लगेगा साइन, ठीक है। सो सेवन आयोटा आ जाएगा आपके पास। अब आपने क्या करना है कि z माइनस डब्ल्यू का होल कंजुगेट लेना है। जब इसका हम कंजुगेट ले लेंगे तो हमारे पास मिडल टर्म की वैल्यू जो है वो चेंज हो, उसका साइन चेंज होगा तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा और सेवन आयोटा आ जाएगा। So this is the left hand side. Right hand side है students z minus w whole conjugate. तो नो uh, सॉरी, ये जो यहाँ पे ऐसे सेपरेटली हमने लेके चलना है। सबसे पहले हम z की वैल्यू लिखेंगे और z की वैल्यू है टू प्लस थ्री आयोटा। इसका अगर कंजुगेट ले लेते हैं तो मेरे पास आ जाएगा टू माइनस थ्री आयोटा हो जाएगा। अगेन w की वैल्यू लिखिए that is five minus four iota और जब इसका कंजुगेट ले लेंगे तो फाइव प्लस फोर आयोटा हो जाएगा। सो, अब यहाँ पे देखिए कि z conjugate minus w conjugate करना है तो सबसे पहले आप z कंजुगेट की वैल्यू टू माइनस थ्री आयोटा लिखेंगे, बीच में माइनस है और w कंजुगेट की वैल्यू है five plus four iota. So अब आपने इसको सिंप्लीफाई करना है। टू माइनस थ्री आयोटा, बाहर माइनस है, अंदर की वैल्यूज़ जो है वो चेंज हो जाएंगी। सो माइनस थ्री आयोटा और माइनस फोर आयोटा को करना है और रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ प्लस माइनस होगा। सो यहाँ पे देखिए five plus two minus five, so answer is here we go minus three और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। यहाँ पे साइन माइनस का लगेगा क्योंकि फोर बड़ा as compare to three, four iota और minus four iota minus three iota is seven iota. Okay, so अब यहाँ पे देखिए कि आपके पास जो रिज़ल्ट बना है That is minus three minus seven iota. और यहाँ पे देखिए लेफ्ट हैंड साइड भी minus three minus seven iota था, ठीक है। So it is prove that left hand side equals to right hand side. Third part of this question is students Z W whole conjugate equals to Z conjugate W conjugate. Mid में कोई साइन नहीं, इसका मतलब है ये मल्टीप्लाई हो रहा है। So left hand side same Z की वैल्यू जो है वो मेरे पास है टू प्लस थ्री आयोटा और जो डब्ल्यू की वैल्यूज़ हैं वो हैं फाइव माइनस फोर आयोटा हो जाएगी। सो, यहाँ पे हमने लेफ़्ट हैंड साइड जो वो प्रूव करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे z और w को हम प्रोडक्ट फॉर्म में लिख लेंगे टू प्लस थ्री आयोटा और bracket close five minus four iota, इसको हमने मल्टीप्लाई करना है। सो टू को मैं मल्टीप्लाई करूँगी फाइव माइनस फोर आयोटा के साथ और प्लस थ्री आयोटा को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव माइनस फोर आयोटा के साथ। So the result will be five two ज़ार टेन हो जाएगा, माइनस फोर टू ज़ार eight iota plus five three ज़ार fifteen iota as it is. और नेक्स्ट देखिए plus minus minus four three ज़ार ट्वेल्व आयोटा आयोटा के साथ करेंगे तो आयोटा स्क्वायर हो जाएगा। So ten minus eight iota as it is plus fifteen iota as it is minus twelve iota square is minus one. So again हम सिंप्लीफाई करेंगे eight iota plus fifteen iota minus minus plus हो जाएगा, यहाँ पे ट्वेल्व लिखिए। अब रियल पार्ट रियल से हो जाएगा, ठीक है। ट्वेल्व को टेन से टेन में ऐड कर दीजिए तो ट्वेंटी टू आ जाएगा और plus minus minus imaginary part imaginary से होगा तो प्लस माइनस माइनस फिफ्टीन में से एट को माइनस कीजिए तो सेवन आयोटा आ जाएगा और साइन प्लस का लगेगा क्योंकि प्लस जो है वो हमारे पास फिफ्टीन के साथ है और फिफ्टीन ग्रेटर जो वैल्यूज़ है। सो ये मेरे पास है left hand side. Now come towards the right hand side. Right hand side में आपने z conjugate और w conjugate को सॉल्व करना है। सबसे पहले आपने z conjugate ले लिया जो कि आता है मेरे पास टू माइनस थ्री आयोटा और मल्टीप्लाई करना है w conjugate और w conjugate है फाइव प्लस फोर आयोटा, ठीक है। अब अगेन इसको सेम उसी मेथड से मल्टीप्लाई करना है कि टू को मैं फाइव प्लस फोर आयोटा के साथ भी मल्टीप्लाई करूँगी और माइनस थ्री आयोटा को फाइव प्लस फोर आयोटा के साथ मल्टीप्लाई करूँगी। जब मल्टीप्लाई करेंगे फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा प्लस फोर टू ज़ा एट आयोटा हो जाएगा माइनस फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन आयोटा हो जाएगा plus minus minus four three ज़ा ट्वेल्व आयोटा स्क्वायर हो जाएगा। आयोटा स्क्वायर की वैल्यू जो है वो पुट करने जा रही हूँ eight iota minus fifteen iota minus twelve as it is और iota square is minus one. So इस माइनस को सॉल्व करूँगी ten plus eight iota, eight iota minus fifteen iota as it is, fifteen iota as it is minus minus क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। सो रियल पार्ट को रियल में ऐड करना है, यहाँ पे ट्वेंटी टू आ जाएगा और प्लस माइनस माइनस यहाँ पे साइन जो फिफ्टीन है वो मेरे पास क्या है माइनस है, फिफ्टीन बड़ा as compare to eight. So fifteen में से एट को जब माइनस करेंगे so it will become seven iota. So this is the final result of this question.
अब यहाँ पे देखिए, सॉरी एक चीज़ यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे भूल गई हूँ कि मैंने होल कंजुगेट भी लेना था। अब होल कंजुगेट जब ले लेंगे तो हमारे पास इसका जो रिज़ल्ट आ जाएगा, क्योंकि कंजुगेट में जो मिडल वैल्यू है उसके साथ का साइन जो वो चेंज हो जाता है और मेरे पास ट्वेंटी टू साइन जब चेंज करेंगे तो माइनस सेवन आयोटा आ जाएगा, ठीक है। This is the left hand side जिसका आंसर है twenty two minus seven iota और राइट हैंड साइड का भी twenty two minus seven iota. So it is proved that question number four is या फ्रैक्शन में। सो फ्रैक्शन में आप देखते हो कि z over w whole conjugate equals to z conjugate and divided by w conjugate. So सबसे पहले आप जो z over w है इसको फाइंड कीजिए। तो z over w जो है इसको हम लिखते हैं z की वैल्यू जो है टू प्लस थ्री आयोटा है और एंड पे इसका कंजुगेट ले लेंगे सब फाइव माइनस फोर आयोटा। अब सबसे पहले इसको रैशनलाइज करेंगे हम कंजुगेट के साथ, five plus four iota divided by five plus four iota. So the result will be two plus three iota numerator numerator के साथ मल्टीप्लाई होगा। अभी मैं जस्ट इसको लिख रही हूँ और डिनोमिनेटर को देखिए कि a plus b a minus b का फॉर्मूला जो है वो ओपन हो रहा है फोर आयोटा होल स्क्वायर, ठीक है। सो अब यहाँ पे नेक्स्ट देखिए आपने इसको सॉल्व करना है टू को फाइव प्लस फोर आयोटा के साथ और प्लस थ्री आयोटा को again five plus four iota के साथ मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। और नेक्स्ट फाइव को स्क्वायर कर लेंगे ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और ये वाला स्क्वायर जो है आयोटा के ऊपर भी है और फोर के ऊपर भी है, ठीक। सो मेरे पास हो जाएगा जब मैं टू को मल्टीप्लाई करूँगी फाइव प्लस फोर आयोटा के साथ एज इट इज़ लिखूँगी और फिर प्लस थ्री आयोटा को मल्टीप्लाई करूँगी again five plus four iota के साथ और डिनोमिनेटर पे मेरे पास बन जाएगा फाइव का square is twenty five minus four का स्क्वायर इज़ सिक्सटीन और आयोटा का square is iota square. Five two ज़ार टेन हो जाएगा प्लस फोर टू ज़ार एट आयोटा हो जाएगा प्लस फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन आयोटा हो जाएगा प्लस फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व और iota into iota is iota square हो जाएगा। सो नेक्स्ट देखिए twenty five as it is और minus sixteen as it is और iota square is minus one. So यहाँ पे अब मैं माइनस वन को जो पुट करने जा रही हूँ और यहाँ पे ten plus eight iota plus fifteen iota is twenty three iota और plus twelve as it is iota square is minus one और again twenty five as it is minus minus plus हो जाएगा सिक्सटीन आ जाएगा। सो, अब यहाँ पे आपके पास जो रिजल्ट बनता है that is ten plus twenty three iota. So minus plus minus minus हो जाएगा twelve divided by sixteen plus twenty five is forty one. Okay, so अब आपने टेन को और जो आपके पास ट्वेल्व है इसको प्लस, इसके साथ कुछ नहीं है तो प्लस है, प्लस माइनस माइनस कीजिएगा, ten twelve minus ten is two. So यहाँ पे माइनस मार्क होगा क्योंकि ट्वेल्व बड़ा है as compare to ten. So twenty three iota as it is over forty one. So अब यहाँ पे आपने क्योंकि ए प्लस बी आयोटा की फॉर्म में आपने क्वेश्चन को कन्वर्ट करना है, so forty one plus twenty three over forty one.
into iota separately आप लेके चलेंगे। सो स्टूडेंट्स, ये अब आपके पास क्या आ गया है, जो z over w है। सो इसका अगर कंजुगेट लेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा, minus two over forty one, और कंजुगेट मिडल जो साइन है वो चेंज होता है, और यहाँ पे क्या है माइनस प्लस है तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, और twenty three over forty one और आयोटा एज इट इज़ आ जाएगा। So this is the left hand side. Now come towards the right hand side. We go, the right hand side is z conjugate over W conjugate. So इसके लिए आपने सबसे पहले क्या करना है, जो हमारे पास z है उसका हम कंजुगेट लेने के बाद हम लिख लेंगे। यहाँ पे z का जब कंजुगेट लेंगे तो मेरे पास two minus three iota over W का कंजुगेट है फाइव प्लस फोर आयोटा, और इसको सिंप्लीफाई नेक्स्ट ऑब्वियसली कंजुगेट के साथ रेशनलाइज करूँगी, five minus four iota multiply और डिवाइड कर दूँगी। अगेन सेम वही मेथड इसका जो रहेगा। तो यहाँ पे आप देखिए न्यूमिनेटर में a plus b a minus b का फॉर्मूला ओपन हो रहा है, ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर हो जाएगा, और ऊपर टू माइनस थ्री आयोटा जो है वो मेरे पास मल्टीप्लाई होगा फाइव माइनस फोर आयोटा के साथ। अब नेक्स्ट स्टेप में स्टूडेंट्स मैं इस टू को इंडिविजुअली इस पूरे फॉर्म के साथ लिखूंगी और थ्री आयोटा को इस पूरे टर्म के साथ लिखूंगी, और नेक्स्ट डिनोमिनेटर में फाइव का स्क्वायर लूँगी, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, और ये स्क्वायर इन दोनों वैल्यूज़ के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगी। और जब मैं टू को मल्टीप्लाई करूँगी फाइव माइनस फोर आयोटा के साथ, माइनस थ्री आयोटा को अगेन मल्टीप्लाई करूँगी फाइव माइनस फोर आयोटा के साथ, और डिवीजन में मेरे पास है फाइव का square is twenty five minus four का square is sixteen and iota square. So यहाँ पे फाइव टू ज़ार टेन हो जाएगा, माइनस फोर टू ज़ार एट आयोटा है, माइनस फाइव थ्री ज़ार fifteen iota, minus minus plus हो जाएगा, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व इंटू आयोटा स्क्वायर, और twenty five as it is, minus sixteen है और iota square is minus one. So next step में माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सो लगेगा माइनस क्योंकि फिफ्टीन बड़ा है, so twenty three fifteen plus eight is twenty three iota and plus जो मेरे पास आयोटा स्क्वायर है that is equal to minus one, और डिनोमिनेटर में ट्वेंटी फाइव एज इट इज़, और नेक्स्ट देखिए मेरे पास जो है माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सिक्सटीन यहाँ लिखूँगी। नेक्स्ट स्टेप में मैं ट्वेंटी फाइव में सिक्सटीन को ऐड कर दूँगी और जो मेरे पास है प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ten minus twenty three iota minus twelve over twenty five plus sixteen. So यहाँ पे देखिए कि जब आप टेन में से ट्वेल्व में से टू को माइनस करोगे तो टू आ जाएगा और माइनस साइन लगेगा, minus twenty three iota as it is over twenty five plus sixteen is forty one. So अब आपने सेपरेटली जो है वो फोर्टी वन को टू के नीचे भी और twenty three over forty one iota separately, क्योंकि ए plus b की फॉर्म में आपने इसको कन्वर्ट करना है। So this is right hand side और लेफ़्ट हैंड साइड जो है उसका रिज़ल्ट हमारे पास आया था minus two over fourteen minus twenty three over forty one iota और अगेन जो राइट हैंड साइड है वो भी ऑब्वियसली यही आंसर आया। So right hand side equal to left hand side, this is proof that. Question number five is one over two bracket z plus z conjugate is real part. हमने जो इसका आंसर लेके आना है उसको ये प्रूव करना है कि रियल पार्ट ऑफ z, ठीक है, कोई भी रियल नंबर हमारे पास इसका रिजल्ट आना चाहिए। इसके लिए z के z की वैल्यू हमारे पास गिवन है two plus three iota, okay, और z conjugate ले लेंगे क्योंकि हमें वो ज़रूरत होगा। So two minus three iota is the conjugate of z। अब नेक्स्ट हमने इस चीज़ को प्रूव करना है, that is one over two into z plus z conjugate. So सबसे पहले one over two as it is square bracket को यूज़ करेंगे और यहाँ पे z की वैल्यू लिख देंगे, that is two plus three iota और प्लस है z conjugate है two minus three iota. So सबसे पहले स्क्वायर ब्रैकेट को हम जो सॉल्व कर लेते हैं one over two as it is और यहाँ पे इस ब्रैकेट को ओपन कीजिएगा, two plus three iota plus हो रहा है minus three iota, okay. So यहाँ पे देखिए कि minus three iota plus three iota के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा और two plus two is four. So one over two into four आ जाएगा, इस टू को फोर तक कटिंग कर दीजिए और टू वन ज़ा टू। सो ये देखिए ये आपके पास रिजल्ट जो है वो कोई भी रियल नंबर जो है वो आपके पास जेड की वैल्यू जो है वो निकल आई, ठीक है। So this is proof that. Now come towards the part number six. Part number six में स्टूडेंट्स हमने इस चीज़ को प्रूव करना है कि जब आप one over two into z minus z conjugate को सॉल्व करोगे तो जो रिज़ल्ट आपके पास आना चाहिए वो आपके पास इमेजिनरी पार्ट जो है वो z का आना चाहिए, ठीक है। कोई भी इमेजिनरी नंबर मीन्स कि आयोटा के साथ कोई भी जो है ना वो रियल नंबर जो है वो रिज़ल्ट इसका आएगा। सो, इसके लिए z की वैल्यू जो ऑब्वियसली गिवन है that is two plus three iota और z conjugate इसका ले लेंगे तो टू माइनस थ्री आयोटा हो जाएगा। सो, सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं। So one over two bracket z minus z conjugate. So इसके लिए one by two as it is रहेगा और स्क्वायर ब्रैकेट को यूज़ करके z की वैल्यू है टू प्लस थ्री आयोटा और माइनस है again z conjugate two minus three iota हो जाएगा। So one by two as it is है और ब्रैकेट को ओपन कीजिए two plus three iota minus है बाहर तो अंदर वैल्यूज़ के साइंस जो है वो चेंज आउट हो जाएंगे। सो, यहाँ पे देखिए कि आपके पास माइनस टू प्लस टू के साथ कैंसिल आउट हो रहा है और प्लस प्लस प्लस, ठीक है। सो वन ओवर टू और थ्री प्लस थ्री is मेरे पास क्या आ जाएगा सिक्स आयोटा आ जाएगा। सो टू को थ्री तक कटिंग कर लीजिए तो थ्री आ जाएगा। थ्री आयोटा को आप वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट भी थ्री आयोटा ही आएगा। तो आप यहाँ पे देखिए कि आपके पास इमेजिनरी पार्ट, इमेजिनरी पार्ट वो होता है कि किसी भी रियल नंबर के साथ जो है वो आयोटा जो है वो लिखा होता है, ठीक है, आयोटा होता है। तो दिस इज़ प्रूफ that कि जेड की वैल्यू जो है वो कोई भी इमेजिनरी पार्ट जो है हमारे पास आ, निकल आया, ठीक है।
Students, this is the neat notes of exercise 2.6. All of these questions which I solve in the video lecture. I hope you people understand all of these questions. This is question number 5, all of its parts. This is question number 6, all of its parts. So I hope you people understand of this.